हाय स्टूडेंट्स, मैं सोनिया VIDYA GURU से स्टार्ट करेंगे Current Affairs का नया सेशन। मार्च का Current Affairs है ये, मार्च 2021 का Current Affairs सेशन है ये। सेशन स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, हर बार की तरह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, सेलेक्ट करने में भी बहुत टाइम लगता है क्योंकि एक जो पेज आपके सामने आता है उस पर आप 2 से 3 पॉइंट्स लिखे हुए देखते हो। 21, 22 ऐसे टोटल पेजेस होते हैं। मल्टीप्लाई कर लो कि आप कितनी ज्यादा इंफॉर्मेशन, कितनी नॉलेज एक वीडियो से लेने वाले हो। सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, 60 के आसपास लगभग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जो हम आपको अभी पढ़ाने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। आपको वीडियो अच्छा लगता है लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ जो प्रिपरेशन कर रहे हैं। VIDYA GURU के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो नोटिफिकेशंस ऐसे सारे इंपॉर्टेंट एग्जाम रिलेटेड वीडियोस के आपके पास पहुंचते रहेंगे। सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकॉन का जो बटन है उसे प्रेस करना होता है। बटन प्रेस करेंगे नोटिफिकेशंस आएंगे, बटन प्रेस नहीं करेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि VIDYA GURU ने कब नया वीडियो अपलोड किया। ये सेशन हिंदी मीडियम में है। आप ये समझिए कि क्वेश्चन इंग्लिश में लिखा हुआ आ रहा है, मैं हिंदी में एक्सप्लेन करने का कोशिश करूंगी। ज्यादा से ज्यादा बाइलिंगुअल सेशन है ये। अगर आप कंप्लीट इंग्लिश मीडियम में सेशन देखना चाहते हैं, that English medium session is also there in the playlist. That English medium session is shot primarily for our South Indian students, primarily for our students from North East India, those who are unable to understand Hindi well. आप वो सेशन भी देख सकते हैं अगर हिंदी मीडियम वाला सेशन आपके लिए कंफर्टेबल ना हो तो। पहले क्वेश्चन से मैं स्टार्ट करूंगी, अपनी तरफ से सारा ट्राई करूंगी कि आपको याद हो जाए। आप भी हर क्वेश्चन को याद करने की कोशिश करिए क्योंकि आप पे पहले ही और सब्जेक्ट्स का बहुत बर्डन है। Current Affairs का बर्डन थोड़ा हम शेयर कर लेते हैं ताकि आपको सारे क्वेश्चन पहले ही याद हो, बहुत ज्यादा बाद में पढ़ना ना पड़े। अब हम बात करेंगे पहले क्वेश्चन की। तो नए चीफ मिनिस्टर उत्तराखंड के, अभी आपने सुना था उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर हैं, जो उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर थे अब उन्होंने रिजाइन कर दिया, उसकी जगह पे नए चीफ मिनिस्टर आ गए। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा पक्का से, तीरथ सिंह रावत हैं ये, बीजेपी की ही सरकार है तो बीजेपी के ही होंगे। तीरथ सिंह रावत नए चीफ मिनिस्टर बन गए हैं। तो आपको बता दूं ये जो उत्तराखंड के नौवें चीफ मिनिस्टर बने हैं। उत्तराखंड की गवर्नर जो है बेबी रानी मौर्य, ये भी अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाएंगी क्योंकि आपको बता दूं जब चीफ मिनिस्टर पढ़ाए जा रहे हैं साथ में गवर्नर पढ़ाने से क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है क्योंकि इनकी बात भी कहीं ना कहीं न्यूज में की गई होगी। बेबी रानी मौर्य जो है उत्तराखंड की गवर्नर हैं, तीरथ सिंह रावत नए चीफ मिनिस्टर हैं उत्तराखंड के। आगे अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन आएगा, ये देख लीजिएगा किसी ना किसी कंपेटिटिव एग्जाम में जिसमें भी Current Affairs आता है। पहले आपको ये समझना पड़ेगा Current Affairs हर एग्जाम में सेम ही होता है। आप किसी भी कंपेटिटिव एग्जाम के Current Affairs देने, एग्जाम को देने जा रहे हो, Current Affairs का सेक्शन अगर उसमें है तो आपको क्वेश्चंस हमारे वाले मिलेंगे जरूर, और आप जब आप एग्जाम देके आएंगे आप मुझे फीडबैक भी देंगे जरूर।
Non lapsable reserve fund set up for health care. अच्छा, नॉन लैप्सेबल जो लैप्स हो जाता है वो टर्मिनेट हो जाता है, किसी भी कारण से नॉन पेमेंट हुआ, कोई भी कारण हुआ, तो नॉन लैप्सेबल जो टर्मिनेट नहीं होगा, जो लैप्स नहीं होगा। पॉलिसी लेते हैं आप, लैप्स हो जाती है, वैसे ही रिलेट करके सोचिए कि ये नॉन लैप्सेबल है, ये लैप्स नहीं होगी, टर्मिनेशन नहीं होगा इसका। रिजर्व फंड है, किसके लिए बनाया जा रहा है? हेल्थ केयर के लिए बनाया जा रहा है। तो ये जो हेल्थ केयर फंड है इसके लिए इनकम टैक्स में चार परसेंट का हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लिया जाता है, पहले ही लगा हुआ है। जिसकी बात मैं कर रही हूं वो जो फंड है उसे कहते क्या है, क्या नाम है उसका? उसका नाम है प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा निधि। अब निधि है तो फंड है ना, तो हम क्या कह रहे हैं, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा निधि। अब स्वास्थ्य इसीलिए क्योंकि हेल्थ केयर है, तो इसीलिए स्वास्थ्य सुरक्षा निधि है। पीएमएसएसएन करके आएगा, जैसा कि आपके बोर्ड पे अभी आ रहा है। तो fund to be set up for proceeds of health and education cess. Same बात हम क्या कहना चाह रहे हैं, हम कह रहे हैं fund to be set up from proceeds of health and education cess. बात ही वही है ना जो मैं अभी कह रही थी कि हेल्थ और एजुकेशन सेस जो लगाया जाता है इनकम टैक्स में चार परसेंट का, उसी से उसी से प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा निधि जो है वो तैयार किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, और ये क्वेश्चन पक्का आएगा, ध्यान रखिएगा, एक एक चीज इसके बारे में आपको पढ़नी है। Head of panel to commemorate 75 years of independence, India's independence. अच्छा, भारत के स्वतंत्रता को, भारत की स्वतंत्रता को 75 साल हमें स्वतंत्र हुए हो जाएंगे, हम इंडिपेंडेंट हो गए हैं, 75 साल होने को हैं, आजादी दिवस आने वाला है, तैयारियां शुरू हो चुकी हैं, पैनल बनाया गया है जिसको हेड प्रधानमंत्री मोदी खुद करेंगे। किसको हेड करेंगे? वो पैनल जो पिचहत्तरवीं मतलब 75 साल होने पे यादगार में भारत की स्वतंत्रता को यादगार बनाएंगे, पिचहत्तरवां साल मतलब 75 साल पूरे होने पे, तो ये पैनल बनाया गया है। सेलिब्रेशन किसका? आजादी का अमृत महोत्सव, आजादी का अमृत महोत्सव। अब ये आजादी का अमृत महोत्सव से ही समझ लीजिए कि 75 साल हो गए पूरे, तो जब होंगे मतलब होने वाले, तो हम उसको सेलिब्रेट करने वाले हैं। तो प्रधानमंत्री खुद इस पैनल को हेड करने वाले हैं। दिमाग में पांच बातें, फाइव पिलर्स ऑफ आजादी का अमृत महोत्सव क्या है? आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जाएगा, पैनल है, हेड करेंगे प्रधानमंत्री मोदी खुद, 75 साल हो जाएंगे आजादी को। और पांच पॉइंट्स हैं जो दिमाग में रखे जाएंगे। पहला है फ्रीडम स्ट्रगल, तो वो अब ये तो करना ही पड़ेगा। आइडियाज एट 75, अचीवमेंट्स एट 75, Actions at 75, resolve at 75। अब ये सारी की सारी बातें याद रखिए, रेजोल्यूशन वाला रिजॉल्व एट 75 हम ये कहना चाह रहे हैं। सारी की सारी जो बातें हैं ये जो आपके एग्जाम में अगर पूछ लिया जाए कि इनमें से कौन सा फाइव पिलर ऑफ आजादी का अमृत महोत्सव नहीं है, तो अगर आपने ये अच्छे से याद किया होगा, एग्जाम में पूछा जाए तो हर तरह का क्वेश्चन आप हैंडल कर पाओगे। अगला क्वेश्चन देखिए। अच्छा, अब हम क्वाड की बात करते हैं, quadrilateral, quadrilateral security dialogue. Quad Indo Pacific region जो है उसमें चाइना का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है। अब ऐसे इंडो पैसिफिक रीजन को फ्री तरीके से हम चाहते हैं कि वहां पर ट्रेड हो पाए। चार देश हैं, यूएसए है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है और इंडिया है। इन्होंने क्वाड का इनफॉर्मल सा एक डायलॉग ग्रुप जो है वो बना रखा है। तो हम कह रहे हैं वो जो क्वाड है, वर्चुअल समिट उसका हुआ, किसके, अब सीधी बात है ना, चारों देश हैं तो चारों ही देशों के बीच में है, तो इंडिया के बीच में, यूएसए के बीच में, जापान के बीच में और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ये वर्चुअल समिट हुआ। पहली बात, यहां पर मैंने पेज पर नीचे जो बाइडेन प्रेसिडेंट है, जापान के पीएम जो है योशिहिदे सुगा है और ऑस्ट्रेलिया के जो पीएम है स्कॉट मॉरिसन है, ये नाम लिखे ही इसलिए है कि अगर क्वाड की बात कहीं आई तो क्वाड के जो हेड हैं, क्वाड कंट्रीज के जो हेड हैं, उनके नाम आपको पता होने चाहिए। Scott Morrison Australia, Yoshihide Suga जो है वो जापान वाले और जो बाइडेन यूएसए वाले, और इंडिया वाले हम वैसे ही जानते हैं। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए, देखिए दुस्तलिक सेकंड। अच्छा, दुस्तलिक सेकंड जो है एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, पहली बात कंडक्ट की आ, हो चुकी है एक्चुअल में इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में, अभी थोड़ा टाइम पहले इसको कंक्लूड किया है। चौबातिया रानी खेत में, रानी खेत उत्तराखंड में है, आप में से बहुत सारे लोग होके आए हुए होंगे तो पहले से ही जानते होंगे। रानी खेत जो है उत्तराखंड में है, चौबातिया जगह थी जहां पर उज्बेकिस्तान और इंडिया के बीच में दुस्तलिक सेकेंड, नाम बड़ा अच्छा है इसलिए ऐसे ही याद कर लीजिए। आईएएफ मतलब हम इंडियन एयरफोर्स की बात कर रहे हैं यहाँ पे, पार्टिसिपेट किया एक्सरसाइज में, कौन सी एक्सरसाइज है, डेजर्ट फ्लैग सिक्स। लेकिन ये इंडिया की बात नहीं हो रही है, एक्चुअल में हमारी मतलब इंडियन एयरफोर्स ने पार्टिसिपेट किया यूएई के अंदर, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर जाके पार्टिसिपेट किया है। एक्सरसाइज है डेजर्ट फ्लैग सिक्स एक्सरसाइज वहां पर। अब मैं एक्रोबैटिक नहीं बोल रही हूं, मैं एरोबैटिक बोल रही हूं क्योंकि मैं एयरफोर्स बोल रही हूं ना, तो आईएएफ एरोबैटिक डिस्प्ले अब held in seventieth anniversary celebration of Sri Lankan air force. Questions एक तरह के हैं लेकिन इनको एक क्वेश्चन तो मानना ही नहीं है क्योंकि ये तीन अलग अलग क्वेश्चन है। एक दुस्तलिक सेकंड था, एक एक आईएएफ का मतलब इंडियन एयरफोर्स का यूएई में डेजर्ट फ्लैग सिक्स में पार्टिसिपेशन दिखाया था। तीसरा क्वेश्चन श्रीलंकन एयरफोर्स का श्रीलंकन एयरफोर्स का सत्तरवां एनिवर्सरी सेलिब्रेशन था, वहां पर इंडियन एयरफोर्स ने एरोबैटिक डिस्प्ले किया है अपना। अब अब वो एरोप्लेन वाली बात हो रही है इसलिए एरोबैटिक डिस्प्ले लिखा है, तो उसको डिस्प्ले किया है वो श्रीलंकन एयरफोर्स के साथ। तो ये आपको याद रखने हैं तीन अलग अलग क्वेश्चंस। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। अच्छा, all major schemes of Ministry of Women and Child Welfare, Child Development classified under three umbrella schemes. पहले तो यूनियन मिनिस्टर कौन? स्मृति जुबिन ईरानी, जो वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट की मिनिस्टर हैं, यूनियन मिनिस्टर हैं, हैंडल करती हैं। हम कह रहे हैं कि इस मिनिस्ट्री के अंदर तीन बड़ी, तीन मेजर स्कीम्स आती हैं, तीन अम्ब्रेला स्कीम्स आती हैं। तो वो स्कीम जो है, मिशन पोषण जो है 2.0, मिशन वात्सल्य और मिशन शक्ति, ये तीनों ही women and child development ministry के अंडर आने वाली मेजर स्कीम्स हैं, याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, PM to attend golden jubilee celebration of Bangladesh independence on 26 March. 26 मार्च 1971 को, 26 मार्च 1971 को बांग्लादेश जो है आजादी दिवस अपना मनाता है, मतलब तब से मना रहा है हर 26 मार्च को। तो पीएम जो है वो अटेंड करेंगे गोल्डन जुबली, मतलब 50वां, अब बांग्लादेश को 50वां साल हो गया है, तो सेलिब्रेशन जो है उसमें जाएंगे प्रधानमंत्री मोदी, अटेंड करेंगे बांग्लादेश का इंडिपेंडेंस डे। तो आपको बता दूं यहां पर बांग्लादेश की प्रधानमंत्री और बांग्लादेश के फादर ऑफ नेशन बंगाबंधु हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमने क्या कहा, प्रधानमंत्री बांग्लादेश की Sheikh Hasina, father of the nation जो है शेख मुजीबुर रहमान है। शेख मुजीबुर रहमान को ही बंगाबंधु के नाम से भी जाना जाता है। ये सब बातें पक्का से याद रखिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। मैत्री सेतु, फेनी रिवर है, फेनी रिवर है एक्चुअल में। तो जो फेनी रिवर है वो फेनी रिवर बेसिकली त्रिपुरा में, मतलब आप ये समझ लीजिए कि साउथ वाले पार्ट में ओरिजिनेट होती है, साउथ त्रिपुरा के साउथ में। तो हम कह रहे हैं फिर वहां से बांग्लादेश चली जाती है, तो ट्रांस बॉर्डर रिवर है एक्चुअल में। तो हम कह रहे हैं जो मैत्री सेतु है वो त्रिपुरा से मतलब बनाया जाएगा, कनेक्ट करेगा किसको, इंडिया को और बांग्लादेश को। मैं एक बार पहले पूरा पढ़ दूं, इंडिया और बांग्लादेश के बीच में एक फ्रेंडशिप ब्रिज। देखिए अगर ट्रांस बॉर्डर रिवर हो तो डिस्प्यूट पानी का हमेशा ही रहता है, इसीलिए ऐसी चीजें और इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। मैत्री सेतु जो बनाया जाएगा फेनी रिवर पर, मैंने कहा इंडिया और बांग्लादेश के बीच में फ्रेंडशिप ब्रिज जो है वो फेनी रिवर पे बनाया जाएगा, ये बात मैं आपको बता रही हूं। और कनेक्ट किसको करेगा, त्रिपुरा के सबरूम, त्रिपुरा से बांग्लादेश जो मैं आपको कह रही हूं, त्रिपुरा के सबरूम जहां से माना जाता है फेनी का ओरिजिन भी आपको बताऊं तो रामगढ़ बांग्लादेश। अब रामगढ़ इंडिया में नहीं कह रहे हैं, हम कह रहे हैं सबरूम से रामगढ़ तक, मतलब त्रिपुरा से बांग्लादेश तक इसको जोड़ने वाला है ये मैत्री सेतु।
New passenger train to be launched between New Jalpaiguri West Bengal and Dhaka Bangladesh. पढ़िए, लोअर पॉइंट पढ़िए, ध्यान से पढ़िए। हम कह रहे हैं एक पैसेंजर ट्रेन है जो वेस्ट बंगाल के जलपाईगुड़ी, न्यू जलपाईगुड़ी से ढाका बांग्लादेश तक जो है लॉन्च की गई है। अब सीधी बात है, इनिशिएटिव है, ये भी याद रखना है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि ट्रेन इंडिया के इंडिया में चल रही है, ट्रेन इंडिया से बांग्लादेश जा रही है। अगला क्वेश्चन देखिए, इंटरनेशनल वुमेन्स डे। अच्छा अब देखिए, आपने कहा ये एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन तो है ही नहीं, आपने एक शीट देखी तब भी आप ध्यान से देखिए कि ये तीन अलग अलग पॉइंट्स हैं। इंटरनेशनल वुमेन्स डे भी है, वाइल्ड लाइफ डे भी है और हियरिंग डे भी है, और तीनों के अलग अलग थीम्स भी हैं। तो इसका मतलब इंपॉर्टेंट कुछ है, ध्यान से सुनिए। 8 मार्च सबको पता है इंटरनेशनल वुमेन्स डे होता है, लेकिन जो थीम है women in leadership achieving an equal future, women in leadership achieving an equal future, ये इंटरनेशनल वुमेन्स डे का थीम था। World wild life day, world wild life day जो है वो थर्ड मार्च को, थर्ड मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है, और वर्ल्ड हियरिंग डे भी थर्ड मार्च को ही ऑब्जर्व किया जाता है। दोबारा, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे और वर्ल्ड हियरिंग डे दोनों ही थर्ड मार्च को ऑब्जर्व किए जाते हैं, लेकिन दोनों का जो थीम है वाइल्ड लाइफ का फॉरेस्ट एंड लाइवलीहुड वाला थीम होगा, नाम से ही पता चल रहा है, तो sustaining people and planet, sustaining people and planet ये थीम था वाइल्ड लाइफ डे का। हियरिंग डे का hearing care for all, hearing care for all, third March hearing day, wild life day, और 8 मार्च इंटरनेशनल वुमेन्स डे। थीम जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेशनल सेफ्टी डे 4 मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है। थीम सड़क सुरक्षा, रोड सेफ्टी, मतलब हम ये कहना चाह रहे हैं 4 मार्च को नेशनल सेफ्टी डे। 15 मार्च को world consumer rights day, world consumer rights day 15 मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है। और tackling plastic pollution, world consumer rights day का जो थीम है वो है टैकलिंग प्लास्टिक पोल्यूशन, ये इसका थीम रखा गया था 15 मार्च वाले कंज्यूमर राइट्स डे का। International day of happiness twenty March को, 20 मार्च को इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस मनाया जाता है, happiness for all for ever. अब इसी पे आपको बता दूं, अभी जल्द ही एक क्वेश्चन आने वाला है जिसमें हम हैप्पीनेस इंडेक्स पढ़ेंगे, जिसमें इंडिया की हालत आपको बताएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए तब तक। First Indian woman cricketer to score 10,000 international runs, Mithali Raj का नाम हमने सुना है। मिताली राज जो है बेसिकली इनको अभी हम कह रहे हैं कि ये जो पहली भारतीय महिला, भारतीय शब्द इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, कि पहली भारतीय महिला जो है क्रिकेटर बन गई है जिन्होंने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट्स में 10,000 इंटरनेशनल रन्स जो है बनाने का रिकॉर्ड तय कर लिया है।
जो लोअर पॉइंट है फिर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाएगा, लेकिन पढ़िए, second woman cricketer to reach this record. अब ये जो जिस रिकॉर्ड की बात मैं कर रही हूं ये वर्ल्ड को रेफर कर रही हूं कि पहली भारतीय हैं और भारत में पहली हैं, हम ये कहना चाह रहे थे, लेकिन दूसरे नंबर की महिला क्रिकेटर हैं जो इस रिकॉर्ड पे पहुंची हैं, क्योंकि जो पहले नंबर वाली हैं वो है शार्लेट एडवर्ड्स। शार्लेट एडवर्ड्स है जो इंग्लैंड की है। इन्होंने फर्स्ट वुमन क्रिकेटर जो इस स्कोर तक 10,000 इंटरनेशनल रन्स के स्कोर तक पहुंची थी। देखिए बहुत टाइम लगता है ऐसी चीज होने में और इतना आगे जाने में। तो शार्लेट एडवर्ड्स जो हैं, जो आपकी बोर्ड पे आ रही हैं, देखते रहिए आप भी। और जब मैं लोअर पॉइंट पढ़ती हूँ, अब यहाँ पे बच्चे समझते हैं कि फर्स्ट वुमेन क्रिकेटर आपने बोल दिया 10,000, अब आप 7,000 बोल रहे हो। ध्यान से पढ़िए, नीचे वाला पॉइंट वनडे इंटरनेशनल को दिखा रहा है, वनडे इंटरनेशनल में ही सिर्फ बात कर रहा है। ऊपर वाला जो पॉइंट था वो सारे फॉर्मेट्स की बात कर रहा था, मतलब ऑल फॉर्मेट्स इन क्रिकेट। नीचे वाला सिर्फ वनडे इंटरनेशनल में 7000 रन्स बनाए हैं, वो पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं। 7000 वनडे इंटरनेशनल रन्स जो हैं, वनडे इंटरनेशनल में क्रिकेट रन्स जो है बनाए हैं, मिताली राज बन गई हैं। तो ये कैप्टन है ओडीआई टीम की भी, ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। अब आगे बढ़ते हैं। Bank remove from prompt corrective action. PCA prompt corrective action होता है, कोई स्ट्रेस्ड Bank है जिसके एनपीएस बहुत बढ़ रहे हैं, तो हम कह रहे हैं आरबीआई जो है उसको क्या करता है, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन वाली सीरीज में लाके रख देता है। तो हम कह रहे हैं प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन के अंदर से हटा दिया गया है जिस Bank को, वो आईडीबीआई Bank है। RBI to extend cheque truncation system across all bank branches by thirtieth September 2021। यहां पर ना देखिए समझने वाली बात क्या है, पहले एक एमआईसीआर नंबर होता था 9 डिजिट का चेक के ऊपर, एमआईसीआर नंबर होता था 9 डिजिट का चेक के ऊपर, जिससे जो बैंक्स होते थे वो क्या करते थे, चेक क्लियर होता था, लेकिन चेक को डिलीवर, देखिए एमआईसीआर नंबर से ब्रांच का पता लगाते थे एक दूसरे की, चेक क्लियर करना है, आप जरूरी तो नहीं है कि आप एक ही Bank का चेक उसी Bank को दे रहे हो, आप किसी और Bank किसी और ब्रांच का भी चेक दे रहे हो। तो वो कैसे पता लगाते थे, एमआईसीआर नंबर जो होता था उससे पता लगाया जाता था, लेकिन फिर चेक डिलीवरी भी होती थी, तो फिजिकली चेक डिलीवर होता था। यहां पर हम चेक ट्रंकेशन सिस्टम जिसकी बात हम कर रहे हैं, ये इमेज बेस्ड है, इमेज बेस्ड चेक क्लियर करने का सिस्टम होता है। तो हम कह रहे हैं कि आरबीआई जो है एक्सटेंड कर रहा है इस चेक ट्रंकेशन सिस्टम को across all bank branches by thirtieth September 2021। अगला क्वेश्चन देखिए, RBI extends new umbrella entity license application deadline till thirty first March. धीरे धीरे पढ़ते हैं, समझते हैं क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन हर एक इंपॉर्टेंट है, मेरे हर बार इंपॉर्टेंट बोलने की जरूरत नहीं है। आपको पता है टाइम बहुत ज्यादा लगता है सेलेक्ट करने में, इसलिए मेरे को वीडियो डालने में भी टाइम लगता है, क्योंकि सेलेक्ट करने में और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आने में मुझे मिल जाए इतने एम्पल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कि एक वीडियो आपको उतना बेनिफिट दे पाए, इसके लिए टाइम लगता है। आरबीआई ने एक्सटेंड किया है, क्या एक्सटेंड किया है? एक लाइसेंस एप्लीकेशन डेडलाइन जो है, एक एप्लीकेशन की डेडलाइन जो है, लाइसेंस एप्लीकेशन डेडलाइन है, उसको 31 मार्च तक के लिए एक्सटेंड किया है। तो किसके लाइसेंस की बात हो रही है? न्यू अम्ब्रेला एंटिटी जो है, न्यू अम्ब्रेला एंटिटी के जो लाइसेंस की एप्लीकेशन है उसकी डेडलाइन बढ़ा करके 31 मार्च की है। अब हम कहना क्या चाह रहे हैं, हम ऐसा कहना चाह रहे हैं कि जैसे National Payments Corporation of India एक अम्ब्रेला एंटिटी है रिटेल पेमेंट्स के अंदर, National Payments Corporation of India क्या है, रिटेल पेमेंट्स के अंदर एक अम्ब्रेला एंटिटी है। उस तरह की अम्ब्रेला एंटिटी बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट, बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, बड़ी बड़ी कंपनीज लगी होंगी और ऐसा लाइसेंस पाना चाह रही होंगी और ऐसा बनना चाह रही होंगी। तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि जो लेना चाह रहे हैं उनके लिए वो कुछ क्राइटेरिया सेट करते हैं। क्राइटेरिया ये नहीं है कि आप और मैं उठ के चले गए और बस हमने कहा जी हमें भी इसके लिए अप्लाई करना है, तो दैट इज नॉट पॉसिबल. कुछ चीजें हैं जो आरबीआई एक्सपेक्ट करता है कि आपका 3 साल का मिनिमम एक्सपीरियंस होना चाहिए पेमेंट इकोसिस्टम के अंदर, मतलब आपका एक्सपीरियंस होगा मिनिमम 3 साल का पेमेंट्स इकोसिस्टम के अंदर। इसके अलावा पेड अप कैपिटल जो है 500 करोड़ मिनिमम चाहिए होगी, मैक्सिमम तो कोई अंत ही नहीं है, तो हम कह रहे हैं मिनिमम पेड अप कैपिटल जो है वो 500 करोड़ की चाहिए होगी। अब जो प्रमोटर है, चाहे वो कोई इंडिविजुअल प्रमोटर है या फिर कोई ग्रुप है, तो उसका भी कुछ परसेंट तो होना ही चाहिए ना। तो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट जो है, मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट यहाँ पे मिनिमम नहीं है, मिनिमम पेड अप कैपिटल 500 करोड़ की, लेकिन जो प्रमोटर ग्रुप है या फिर जो इंडिविजुअल पैसा लगा रहा है, हम कह रहे हैं उसका मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट 40% का लिमिट जो है वो तय की गई है। ये सब क्राइटेरिया, ये सब पॉइंट्स हैं जो ध्यान में रखने हैं न्यू अम्ब्रेला एंटिटी लाइसेंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं रिटेल पेमेंट्स में, तो जिसके लिए डेट एक्सटेंड करके 31 मार्च कर दी गई है। अगला क्वेश्चन देखिए, India is number 1 trade partner in 2020। तो आप अब इसको क्वेश्चन को पढ़ के बिल्कुल हंसना नहीं है और ये नहीं सोचना है कि हम तो चाइना का सामान खरीद भी नहीं रहे हैं। तो इंडिया का नंबर 1 ट्रेड पार्टनर फिर भी चाइना ही रहेगा, तो चाइना है, और नंबर 2 यूएसए है और नंबर 3 यूएई है। इंडिया का नंबर 1 ट्रेड पार्टनर 2020 में चाइना रहा था, यूएसए सेकंड नंबर पे रहा ट्रेड पार्टनर, और थर्ड पार्टनर जो रहा, थर्ड नंबर वाला, वो यूएई रहा।
हॉटलाइन सेटअप की गई है फॉरेन मिनिस्टर्स के बीच में। कहाँ के फॉरेन मिनिस्टर्स के बीच में? इंडिया और चाइना के फॉरेन मिनिस्टर्स के बीच में एक हॉटलाइन सेटअप की गई है। एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जो है इस बात पे इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। एस जयशंकर जो हैं वो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं। इंडिया और चाइना के बीच में नई हॉटलाइन जिसमें फॉरेन मिनिस्टर्स एक दूसरे से बात कर पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। इसरो का polar satellite launch vehicle C इक्यावन, इसरो का पीएसएलवी सी इक्यावन। अब खुद समझिए, मैं जब ऐसी बात करने लगती हूँ क्वेश्चन कितना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम कह रहे हैं इसरो का पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। देखिए मेरा ना बार बार पीएसएलवी बच्चे पढ़ते रहते हैं, याद नहीं रखते, सिर्फ पीएसएलवी का फुल फॉर्म बताओ तो उनको ये समझ में पहले ही आ जाएगा। मुझे इतनी कहानी नहीं सुनानी पड़ेगी कि सैटेलाइट लॉन्च किया, पीएसएलवी से सैटेलाइट लॉन्च करेंगे क्योंकि वो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है। तो पीएसएलवी सी फिफ्टी वन से, polar satellite launch vehicle C fifty one से ये मिशन से सक्सेसफुली लॉन्च किया है अमेजोनिया वन को। अमेजोनिया वन सैटेलाइट है, ब्राजील की है, ब्राजील की अमेजोनिया वन जो है सैटेलाइट है। ऐसी उन्नीस सैटेलाइट जो है लॉन्च की गई हैं। आपको मैंने नाम बता दिया है, अमेजोनिया वन है, मैंने कहा और भी सैटेलाइट्स लॉन्च की गई हैं, उन्नीस के आसपास हम कह रहे हैं उन्नीस सैटेलाइट जो हैं वो लॉन्च की गई हैं। किससे? पीएसएलवी सी फिफ्टी वन मिशन से, इसरो के। अब आप कहोगे कि औरों की लॉन्च करते जा रहे हैं, एक्चुअल में ना नीचे वाला पॉइंट पढ़िए, अब यहाँ पे आपको समझ में आएगा कि औरों की लॉन्च कर रहे हैं तो ये कमर्शियली कर रहे हैं, कमर्शियल आर्म है उससे लॉन्च कर रहे हैं, हम कुछ कमाने के लिए कर रहे हैं ये। तो it was the first dedicated commercial mission by New Space India Limited. New Space India Limited ISRO का ही कमर्शियल आर्म है, इसरो का ही कमर्शियल आर्म है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड। और ये जो कमर्शियल विंग है, ये जो कमर्शियल मिशन है एक्चुअल में इसका फर्स्ट डेडिकेटेड कमर्शियल मिशन था जो अभी हम पढ़ रहे हैं, और ये फर्स्ट है, फर्स्ट है, इसीलिए सुपर सुपर इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, third batsman in international cricket history to hit six sixes in an over. अच्छा, आप सिक्स, एक ओवर है उसमें आप सिक्स रन ले सकते हैं, तो हम कह रहे हैं कि उन्होंने सिक्स सिक्सेस लगा दिए, कितनी बड़ी बात है ना। तो कायरन पॉलर्ड है, कायरन पॉलर्ड है, हम कह रहे हैं इन्होंने सिक्स सिक्सेस वाला जो है तीसरे बैट्समैन बन गए हैं जिन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट हिस्ट्री में एक ओवर में, एक ओवर में सिक्स सिक्सेस जो है वो बनाए, वो मारे। तो अब पहले और दूसरे का नाम आप जानना चाहेंगे, और युवराज सिंह का नाम आप जानते भी होंगे ऑलरेडी। तो युवराज सिंह इंडिया के, उसमें क्या बताऊं आपको। तो हम कह रहे हैं कि जो फर्स्ट है वो है हर्शल गिब्स, वो साउथ अफ्रीका के हैं। तो हर्शल साउथ अफ्रीका के, युवराज सिंह इंडिया के, और कायरन पॉलर्ड जो है वो वेस्ट इंडीज के। आपको त्रिनिदादियन कायरन पॉलर्ड लिखा हुआ आता रहेगा, तभी मैंने आपको इसीलिए पहले ही बता दिया जो वेस्ट इंडीज के हैं कायरन पॉलर्ड। अगला क्वेश्चन देखिए, इंडिया ने साइन किया डिफेंस एग्रीमेंट किस चीज के लिए? For potential sale BrahMos missile with Philippines. Philippines के साथ एक डिफेंस ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया है। कुछ आ, सेल करना चाह रहे हैं, कुछ बेचना चाह रहे हैं, तो बेच क्या रहे हैं? ब्रह्मोस मिसाइल जो है वो बेच रहे हैं। तो फिलीपींस के साथ इंडिया ने साइन किया डिफेंस एग्रीमेंट। इंडिया ने फिर से एक एमओयू साइन किया, तो अब किसके साथ है? फ्रांस के साथ है। अब एमओयू जो फ्रांस के साथ साइन किया है उसमें क्या बात चल रही है? अब यहाँ पे कोऑपरेशन चाहिए, कोऑपरेट करेंगे एक दूसरे के साथ रिन्यूएबल एनर्जी की फील्ड में। रिन्यूएबल एनर्जी की फील्ड में फ्रांस के साथ इंडिया ने एक एमओयू साइन किया है कोऑपरेशन इन रिन्यूएबल एनर्जी पर। तो हम कह रहे हैं India to work jointly in the field of marine spatial planning with Norway. Marine की बात कर रहे हैं तो हम ओशन की, सी की बात करने लग गए। मरीन स्पेस में, मरीन के स्पेस में एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन दिखाएंगे, तो इंडिया जॉइंटली काम करेगा मरी, मरीन स्पेस में। किसके साथ? हम कह रहे हैं नॉर्वे के साथ। ध्यान से सुनिए, India to work jointly with Norway in the field of marine spatial, तो मरीन स्पेशियल प्लानिंग, और हम कह रहे हैं इंडिया नॉर्वे के साथ साइन करेगा, नॉर्वे के साथ जो है साइन करेगा अग्रीमेंट और इसके साथ काम करेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, माई लाइफ इन फुल। अच्छा, कोटेशन स्टार्ट हो गया, इसका मतलब आप समझ गए कि अब यहां पर किताबें लेके मैं आई हूं। अब जो नीचे वाले दो है, ये साहित्य अकादमी पुरस्कार इन्हें मिला है, साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है किनको? वीरप्पा मोइली की बात मैं कर रही हूं और अरुंधति सुब्रमण्यम की बात मैं कर रही हूं। लेकिन मैं जो किताब आपको स्टार्ट से पढ़ाने वाली हूं वो है इंदिरा नूई की किताब। इंदिरा नूई की किताब है my life in full, work family and future. My life in full, work family and our future, ये मेमोर है। किसका मेमोर है? इंदिरा नूई का मेमोर है। जब मैं बात कर रही हूं नीचे वाली दो किताबों की, अब मैं बात करूंगी वीरप्पा मोइली की, जो कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। जी बिल्कुल, तो ऑथर रहे किस किताब के? श्री बाहुबली अहिंसा अहिंसा दिग्विजयम। कन्नड़ में लिखी गई किताब है, ये याद रखिएगा। किताब इतनी बढ़िया लिखी है, तो मैं कह रही हूं ऑथर ऑफ श्री बाहुबली अहिंसा दिग्विजयम, कन्नड़ की किताब एम वीरप्पा मोइली ने लिखी है। और मैंने कहा ये चीफ मिनिस्टर थे कर्नाटका के। और नेक्स्ट जो किताब मैं बात कर रही हूं, देखिए वीरप्पा मोइली को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है, ये याद रखना है, इसीलिए अभी हाल फिलहाल बातों में थे, मतलब कॉन्वर्सेशन में थे। तो author of when God is a traveller, when God is a traveller जो है, इसके ऑथर जो है अरुंधति सुब्रमण्यम है, इन्हें भी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है, ये याद आपको रखना है इसीलिए। अगला क्वेश्चन देखिए, इंडिया का रैंक 2021 के इंडेक्स ऑफ इकोनॉमिक फ्रीडम में, तो पहले जरा सुन लेते हैं। हम कह रहे हैं इंडिया का जो रैंक है, देखिए अगर मैं किसी रैंक की बात करने लगूं तो वो जो रिपोर्ट है, वो जो इंडेक्स है, कौन पब्लिश करता है, कौन पब्लिश करता है, इंडिया का रैंक क्या है और पहले नंबर पे कौन रहा, यही सारी बातें इंपॉर्टेंट होती हैं। तो हम कह रहे हैं economic freedom, economic freedom index, मतलब हम इसको ऐसे ही बोलेंगे इंडेक्स ऑफ इकोनॉमिक फ्रीडम। हम कह रहे हैं इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स है, इंडिया का रैंक 121वां है, पहले नंबर पर सिंगापुर और पब्लिश्ड बाय हेरिटेज फाउंडेशन। तीन इंपॉर्टेंट बातें हो सकती थी इस क्वेश्चन से रिलेटेड, मैंने आपको बता दी। अब आप एक पूरा आर्टिकल पढ़ो, उसमें से इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करो, तीन ही बातें निकलेंगी जो एग्जाम में पूछी जाएंगी। वो मैंने आपको क्या बताया, इंडेक्स कौन बनाता है, इंडिया का रैंक क्या है और पहले नंबर पे कौन। तो पहले नंबर पर सिंगापुर, इंडिया का रैंक 121वां और हेरिटेज फाउंडेशन जो है इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स बनाता है। अब आपको याद आ रहा होगा 20 मार्च वाला हैप्पीनेस वाली बात जब मैंने आपको कहा था, तो हम आ, बात करने वाले हैं उसी के बारे में। India's rank on United Nations World Happiness Report. तो अब हैप्पीनेस रिपोर्ट आई है इंटरनेशनल यूनाइटेड नेशंस का वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट होता है, जिसमें इंडिया का रैंक हम बात करेंगे। प्रॉब्लम ये है एक सौ उनचास देश थे, 149, जिसमें से इंडिया का रैंक कैसा है आप खुद देख लो, 139 है। पहले नंबर पर फिनलैंड है। इसका मतलब फिनलैंड जो है वो फर्स्ट नंबर पे होने का मतलब सबसे दुखी नहीं है, वो सबसे खुश देश है। तो Finland is the happiest country as per United Nation. फिर आपको बता दूं तीन चीजें जो इंपॉर्टेंट थी इसमें, आप ये मत समझने लगना कि मैंने पब्लिश्ड बाय तो बताया ही नहीं, मैंने बताया है, मैंने लिखा है वहां पर यूनाइटेड नेशन का, इसका मतलब किसका, यूनाइटेड नेशन बनाता है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स बनाता है, और वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के तहत एक सौ उनतालीसवां नंबर है, एक सौ उनचास ही देश थे उसमें इंडिया का नंबर एक सौ उनतालीसवां है और फिनलैंड टॉप पर है। अगला क्वेश्चन देखिए, इंडिया का आर्मी मतलब इंडियन आर्मी ने लीज किया है चार हेरॉन यूएवीज को। यूएवीज हम क्या कहना चाह रहे हैं वो मैं बताती हूं आपको। ड्रोन्स हैं बेसिकली, अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स हैं। अनमैन्ड यूएवी जब मैं बोल रही हूं तो अनमैन्ड है, मतलब आदमी नहीं जाएगा उसमें, एरियल है, अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स हैं, ड्रोन्स हैं बेसिकली। इंडिया ने आर्मी ने जो है, इंडियन आर्मी ने जो है लीज किया, तो हम कह रहे हैं चार हेरॉन यूएवीज ड्रोन्स किससे लीज किया है, तो हम कह रहे हैं इजराइल से लिया है। तो इजराइल से लिया है इंडियन आर्मी ने चार हेरॉन अनमैंड एरियल व्हीकल्स, मैंने क्या कहा इनको, ये ड्रोन्स हैं, प्लीज याद रखिएगा, क्योंकि जब आप इनकी पिक्चर देखोगे आपको प्लेन जैसे बहुत बड़े-बड़े लगने लगेंगे, लेकिन मैंने आपको क्या कहा, पहले तो उसमें आदमी को बिठाने की जरूरत नहीं है, ये ड्रोन है, और मैं क्या कह रही हूँ, एरियल व्हीकल है ये। Indian Navy's ocean surveillance ship for nuclear missile and satellite tracking. Indian Navy का ocean surveillance, surveillance ship, Indian Navy का ओशन में सर्वेलेंस शिप जो है वो nuclear missile and satellite tracking करेगा, जो जिसका नाम है आईएनएस ध्रुव, आईएनएस ध्रुव। तो सर्वेलेंस शिप है, याद रखिएगा ध्रुव का नाम। अगला क्वेश्चन देखिए, chairman of the panel, chairman of the panel of external auditors of the United Nations for 2021। अच्छा, आप ये देखिए, ऑडिट करने वाले इंडिया में कौन होते हैं? Comptroller auditor general. Comptroller auditor general अभी कौन है? जीसी मुर्मू जो है वो अभी कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल है इंडिया में। तो हम कह रहे हैं जो चेयरमैन है इस पैनल का, जो चेयरमैन है उन, वो, वो भी हमारे सीएनजी गिरीश मुर्मू को, गिरीश चंद्र मुर्मू को ही बना दिया गया है। लेकिन यहाँ पे हम चेयरमैन, किसके चेयरमैन की बात कर रहे हैं? एक्सटर्नल ऑडिटर का पैनल है, एक्सटर्नल ऑडिटर का पैनल है, उसका चेयरमैन। अब किसका एक्सटर्नल ऑडिटर का पैनल? यूनाइटेड नेशन का 2021 के लिए एक्सटर्नल ऑडिटर के पैनल का हेड मतलब चेयरमैन जीसी मुर्मू को बना दिया गया है। तो अगर आप जानना चाहोगे जीसी मुर्मू कौन है, मैंने आपको बता दिया, कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल हैं हमारे देश के। अब यहीं पे मैं रैप अप करूंगी। अगर आपको समझ में आया तो आप लाइक करोगे, नहीं समझ में आया दोबारा देख लोगे, और फिर भी नहीं समझ में आता है आप इंग्लिश मीडियम वाला भी सेशन देख सकते हैं। Thanks for watching.